Toyota Etios. अरे कहां जा रहे हो सब लोग? क्या मतलब अंकल लोग की गाड़ी है? etios को आप गाड़ियों का इंट्रोवर्ट भी कह सकते हैं, जिसे टोयोटा ने ढाई हजार करोड़ खर्च करके इंडिया में और इंडिया के लिए दो हज़ार दस में लॉन्च किया। etios तीन अवतार में आती थी, सेडान, हैचबैक और क्रॉस। पहले कुछ साल सेल्स डिसेंट रहे, फिर दस साल बाद दो हज़ार दस में टोयोटा ने etios को बी एस सिक्स पे अपग्रेड ना करके डिसकंटिन्यू कर दिया। पर गड़बड़ कहां हुई? etios एक रिलायबल, प्रैक्टिकल और इकोनॉमिकल टोयोटा है। ग्लोबल एनकैप क्रैश रेटिंग्स में भी चार स्टार, तो गाड़ी में तो कोई दिक्कत नहीं थी। पर क्योंकि साठ परसेंट etios डीजल और टैक्सी कैब फ्लीट में जाती थी, तो प्राइवेट बायर्स etios से उचित दूरी बनाने लगे, जिससे etios पे लगा टैक्सी कर्स। innova के साथ भी सेम प्रॉब्लम है, फिर भी दोनों प्राइवेट और कमर्शियल सेगमेंट में सक्सेसफुल है। इसको ठीक करने के लिए टोयोटा ने एक्सक्लूसिवली प्राइवेट बायर्स के लिए लॉन्च की प्लैटिनम etios। पर तब तक सेडान्स के आखिरी दिन आ चुके थे और एक हैचबैक ओनर सीधा कॉम्पैक्ट एस यू वी में अपग्रेड करने लगा। प्रैक्टिकलिटी, अंडररेटेड और बैड लक की कहानी है।